नमस्कार मित्रों, मैं आचार्य प्रमोद उपाध्याय आप सभी का पुनः हार्दिक स्वागत करता हूँ मासिक राशिफल के इस कार्यक्रम में। आप सभी के समक्ष उपस्थित हूँ। आज मैं Mithun rashi वालों का मई का महीना किस तरीके का रहने वाला है, इसी पर चर्चा करूँगा। सबसे पहले ग्रहों की स्थिति पर एक नज़र डाल लेते हैं कि ग्रहों की स्थिति किस तरीके की रहने वाली है इस महीने में। राहु ग्रह Mithun rashi में चंद्रमा के साथ विराजित रहेंगे, वहीं पर केतु धनु राशि में विराजमान है। गुरु, मंगल एवं शनिदेव तीनों ही ग्रह मकर राशि में विराजित हैं। सूर्य और बुध मेष राशि में विराजमान है, वहीं शुक्र ग्रह वृषभ राशि में द्वादश भाव में विराजमान है। इन ग्रहों का क्या प्रभाव होगा आपके इस मई के महीने में, आइए चर्चा प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले आपका मन थोड़ा सा इस महीने में हो सकता है कि अधिक विचलित रहे, इसलिए खुद को संभाल कर रखना या संभल कर चलना आपके लिए बहुत आवश्यक रहेगा इस महीने में। वहीं थोड़े से आप अग्रेसिव हो सकते हैं किसी बात को लेकर, तो अपने आप पे नियंत्रण और कंट्रोल रखकर आप चलते हैं तो बहुत ही शुभ फल देने वाला रहेगा आपके लिए। लेकिन एक बड़ी खुशी की बात आपके लिए यह है कि आपके लिए कोई आकस्मिक धन लाभ का बहुत बेहतर योग यहाँ पे बन सकता है इस महीने में, इसलिए संभल कर नियंत्रण के साथ आगे बढ़े, शुभ फल देगा। यहाँ पे अब बात कर लेते हैं धन की। धन की स्थिति जो है वह मिली मिला जुला दिखाई दे रहा है इस महीने में। कुटुंबी जनों के साथ आप संबंध को बेहतर बनाने का प्रयास करें और बेहतर संबंध को बनाकर आगे बढ़ेंगे तो आपके लिए बहुत ही लाभदायक सिद्ध होगा, अन्यथा नुकसान की संभावनाएँ दिखाई दे रही है। लेकिन वाणी पर नियंत्रण रखना आपके लिए उतना ही आवश्यक रहेगा इस महीने में। साथ ही साथ में पैतृक संपत्ति को लेकर अगर कोई विवाद पिछले कुछ समय से चल रहा था, उस विवाद का और भी लंबा होने का योग बनता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन कोई भी एक क्लू ऐसा मिल सकता है जिससे उस विवाद की स्थिति में बदलाव आए, एक नया मोड़ ले और रिजल्ट आपके पक्ष में आ जाए, ऐसी भी स्थिति कुछ बन सकती है। इसलिए सावधानी पूर्वक आगे बढ़ें। धन की स्थिति नियंत्रित दिखाई दे रही है। यहाँ पे आपके लिए खुशी की बात यह है इस महीने में कि कामकाज के नए नए अप्रोच डेवलप होंगे। विशेष करके जो लोग सरकारी नौकरी में हैं या फिर सरकारी नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं, उनके लिए एक सुनहरा मौका निकल कर आ सकता है। कारण यह है कि थर्ड हाउस के जो लॉर्ड है वह सूर्य इलेवेंथ हाउस में बुध के साथ विराजमान है और बुधादित्य योग का निर्माण कर रहे हैं। साथ ही साथ में सूर्य मेष राशि में उच्च के हैं, इसलिए भी यह एक बेहतर मौका आपके लिए हो सकता है। या सरकारी नौकरी प्राप्त करना चाहते हैं, आपके लिए सुनहरा मौका रहेगा। इसलिए किसी भी मौके को हाथ से जाने ना दें। छोटे से मौके को तब्दील करके और बड़ा मौका आपको बनाना होगा इस महीने में। इसमें आपके भाई बहन आपके लिए एक बेहतर और सपोर्टिव रोल प्ले कर सकते हैं। आपके लिए इस महीने में आ, किसी भी तरीके के बड़े इन्वेस्टमेंट के तरफ अगर आप बढ़ रहे हैं तो मई पंद्रह के पहले आपको यह कार्य कर लेना चाहिए, अन्यथा उसके बाद स्थिति हो सकता है कि आपके पक्ष में उतना बेहतर ना रहे। साथ ही साथ में मित्रों का बेहतर सहयोग इस महीने में आपको प्राप्त होगा, जिससे भी आपकी खुशियां कई गुनी अधिक बढ़ सकती हैं। साथ साथ में वाहन खरीदने का अगर आपका प्लानिंग काफ़ी समय से चल रहा था और आप खरीद नहीं पा रहे थे किसी भी समस्या के कारण, इस महीने में आप उसमें सफलता की तरफ आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक बेहतरीन और कंफर्टेबल लाइफ इस महीने में आपको मिल सकती है। परिवार के साथ संबंध को बेहतर स्थापित करके और खुशियों से जीवन में आप आनंद की अनुभूति करेंगे। अब यहाँ पे देख लेते हैं संतान पक्ष की स्थिति बेहतर दिखाई दे रही है। वही आप अगर विद्यार्थी हैं तो आपके लिए पढ़ाई की स्थिति थोड़ी सी अधिक मेहनत करनी पड़ सकती है इस महीने में, लेकिन रिजल्ट लगभग आपके पक्ष में रहेगा, इसलिए बहुत ज़्यादा चिंता की बात नहीं है। वहीं पे प्रेम करने वालों के लिए भी बड़ी ही बेहतर स्थिति यहाँ पे पनपती हुई दिखाई दे रही है। जो लोग प्रेम करते हैं और पिछले कुछ समय से उसमें डिस्प्यूट की स्थिति बनी हुई है, दोनों के बीच तालमेल की कमी दिखाई दे रही है, लेकिन उस तालमेल को इस महीने में बेहतर बनाकर और बेहतर संबंध की स्थापना करने में भी आप काफ़ी हद तक कामयाब रहेंगे। वहीं पर शुक्र की स्थिति को ध्यान में रखा जाए तो संतान पक्ष से किसी भी तरीके की परेशानी को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान चल रहे थे, उस समस्या का समझदारी के साथ, बुद्धिमत्ता के साथ अगर आप प्रयास करते हैं तो इस महीने में निकल जाएंगे, उससे पक्की बात है। रोग और ऋण की बात कर लेते हैं। यहाँ पे सिक्स हाउस के लॉर्ड बनते हैं मंगल ग्रह, वह विराजित हैं अष्टम भाव में उच्च के होकर। तो अगर आपने कर्ज ले लिया है और उससे निकल नहीं पा रहे हैं तो इस महीने में नियंत्रण और सावधानी बरतते हुए अगर आप आगे बढ़ते हैं तो आप वहां से निकलने में कुछ हद तक कामयाब हो सकते हैं। कोर्ट कचहरी से संबंधित कोई अगर समस्या चल रही थी काफ़ी समय से तो वहां पे भी आपको नियंत्रण के साथ आगे बढ़ने की आवश्यकता रहेगी, नहीं तो शत्रु कई प्रकार के षड्यंत्र रच सकते हैं इस महीने में, इसलिए सावधानी हटी और दुर्घटना घटी वाली बात हो सकती है। भूमि से जुड़ा हुआ विशेष करके कोई विवाद चल रहा है, वहां सावधानी पूर्वक आगे बढ़े तो विजय आपको मिल सकता है।
यहाँ पे एक बात का और विशेष ख्याल रखने की आवश्यकता रहेगी, पति पत्नी के संबंधों को बेहतर बनाकर समझदारी के साथ आगे बढ़ने की आवश्यकता रहेगी। हालांकि आकस्मिकताओं के कारक केतु ग्रह यहाँ विराजमान है, तो कोई नई बात या फिर कोई पुरानी बात जो कि दोनों के बीच में बीत चुकी हुई बात है उसको लेकर कहीं समस्या खड़ी ना हो जाए, इस बात का विशेष ख्याल रखते हुए आप दोनों को आगे बढ़ने की आवश्यकता रहेगी। नए किसी व्यापार की योजना अगर आप बना रहे हैं या पार्टनर के साथ किसी भी तरीके के डिस्प्यूट की संभावना पहले से दिखाई दे रही है, इस महीने में सावधानी पूर्वक आगे बढ़ेंगे तो 15 तारीख के बाद से स्थिति लगभग आपके पक्ष में आता हुआ दिखाई दे रहा है। त्रिग्रही योग बना हुआ है यहाँ पे एट्थ हाउस में, यहाँ शुक्र और मंगल के साथ, माफ कीजिए, गुरु मंगल एवं शनिदेव का जो कॉम्बिनेशन बना हुआ है, यहाँ पे आपको कहीं ना कहीं वाहन से दुर्घटना की स्थिति बनती हुई दिखाई दे रही है, इसलिए वाहन चलाते समय इस महीने में सावधानी बरतना आपके लिए बहुत आवश्यक रहेगा। <clears throat> लेकिन प्रसन्नता की बात यह है कि जो लोग कंस्ट्रक्शन के फील्ड से जुड़े हुए हैं, वकालत के फील्ड से जुड़े हुए हैं, कोला या फिर शराब के फील्ड से जुड़े हुए हैं, उनके लिए कई सारी खुशखबरी निकलकर यहाँ आ सकती है। या जिस कार्य के तलाश में थे इस फील्ड के लोग काफ़ी समय से और उसमें सफलता नहीं मिल पा रही थी, इसमें सफलता की संभावना काफ़ी हद तक दिखाई दे रही है इस महीने में। भाग्य की स्थिति भी कहीं ना कहीं आपकी बेहतर दिखाई दे रही है, लेकिन 50% के आसपास भाग्य आपके साथ होगा, इसलिए मेहनत के स्पीड को और थोड़ा सा बढ़ाने की आपको आवश्यकता रहेगी। उच्च शिक्षा से संबंधित कार्य को लेकर किसी दूसरे राज्य में जाना चाहते हैं तो आपको इस महीने में रुकना चाहिए, अगले महीने में प्लानिंग कर सकते हैं। एक बात का विशेष ख्याल रखना आपके लिए बहुत ही आवश्यक रहेगा इस महीने में कि आप जहां भी कामकाज करते हैं वहां पे सावधानी पूर्वक करें और अपने कलीग्स के साथ बेहतर तालमेल के साथ आगे बढ़ने की आवश्यकता रहेगी, अन्यथा कुछ न कुछ समस्याएं आपके नौकरी में उभर कर आ सकती है जिसकी आपने कभी कल्पना भी ना की हो। लेकिन 11 तारीख से के बाद से स्थिति कुछ हद तक आपके पक्ष में आएगी, इसलिए संभल कर चलने की आवश्यकता है। साथ ही साथ में पिता के साथ संबंध को बेहतर बनाने का आपको प्रयास करना चाहिए और उनका आशीर्वाद प्राप्त करके उनकी सलाह के साथ आगे बढ़ेंगे तो नौकरी हो उसके अंदर या फिर इंक्रीमेंट प्रमोशन की स्थिति में भी काफ़ी हद तक लाभदायक सिद्ध पिता की सलाह हो सकती है आपके लिए। एक बड़ी खुशी की बात आपके लिए यह है कि आपका जो यहाँ पे सोर्स ऑफ इनकम है इस महीने में बढ़ सकता है, यह आपके लिए बड़ी खुशी की बात है। साथ ही साथ में किसी बड़े बुजुर्ग की सलाह आपके लिए रामबाण का काम करेगा, जिससे आपका जो लाभ है यानी कि जो इनकम है वह कई गुना अधिक कहीं से अचानक बढ़ सकता है, ऐसी स्थिति बन सकती है।
मोक्ष के कारक शुक्र ग्रह स्वगृही विराजमान है ट्वेल्थ हाउस में, तो यहाँ पे कई सारे समस्याओं से निकालने का कार्य आपको करेंगे। कोई एक यात्रा आपके जीवन के अंदर इस महीने के अंदर बहुत बड़ी खुशी आपको दे सकती है। खर्च तो होगा, लेकिन आपके एक बेहतरीन और कंफर्टेबल लाइफ के लिए आप अपने खर्च को करेंगे, जिससे आपकी खुशियाँ कई गुनी अधिक बढ़ सकती हैं। तो मुझे आशा है कि मेरा यह कार्यक्रम आप सभी को पसंद आया होगा। मित्रों, यदि आप अपने व्यक्तिगत जीवन में किसी समस्या को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान हैं और उस समस्या का समाधान आपको नहीं मिल पा रहा है, या फिर आप अपने जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाना चाहते हैं, तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं अपॉइंटमेंट लेकर, और उस समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। मेरा यह कार्यक्रम यदि आपको पसंद आया है तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर और लाइक करें, बेल आइकन को दबाएं जिससे नई-नई जानकारी आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।